तो वेलकम एवरीवन वांट्स तो लुक यंग अट्राक्टिव इसमें तो कोई दो रहा है नहीं है किप टाइपिंग इन दे चैट बॉक्स हर आदमी यंग दिखना चाहता है आप देखेंगे तो बाल रंगते रहता है कोई गोरेपन की क्रीम दिखाते रहता है कुछ और करत यह युवा बने रहना चाहते यूद्फुल स्किन की बात करते हैं हर आदमी इसकी बात करता है बट जैसे जैसे साल बीटता है जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती है आपका जो स्किन है जो की सरीर का पूरा का पूरा आवरन है वो जो है आपके एजिंग का आईना बन जाता और उससे झलकने लगता है कि भाई एज जो है बढ़ रही है सही है एजिंग एक्चली एक natural process है वो हम भी जानते हैं आप भी जानते हैं सब लोग जानते है natural process है एजिंग तो सबकी होनी है जो जन्मा है उसको बुड़ा होना है और उसको यह होना है लेकिन aging मैं problem कहां पर जब आ जाती है कि जब हम जो है उसके लिए जदी ये कहें कि भई aging हो रही है इसके लिए youthful look का sacrifice कर देंगे तो वो नहीं होता है वहाँ पर दिक्कत है इस सेशन का purpose वही है कि हम बात करने जा रहे हैं कि हम क्या aging हो रही है तो aging के चकर में हम बोले कि भई हम अपना youthful look भूल जाते हैं वो भूल जाते हैं कहां पर problem आती है तो aging natural process है problem कहां पर है कि pace of aging is important pace of aging is important वो किस speed में aging हो रही है ये सबसे ज़्यादा critical चीज़ है aging तो सब की हो रही है तो problem क्या है untimely aging premature aging ये problem है सब agree है please type yes no in the chat box क्योंकि हम problem पर आ जाएं तब क्योंकि पूरे session हम solution पर बात करने जा रहे है तो problem क्या है aging is not a problem वो तो सब को होना है जो आया है उसको जाना है जो बच्चा है उसको बड़ा होना है बुड़ा होना है लेकिन untimely aging premature aging problem है कारण क्या है इसका premature aging का कारण बोल रहा हूं इसका कारण क्या है untimely aging का कारण क्या है कुछ आप बताते जाएं चैट बॉक्स में जदी आप interactive हैं तो कारण क्या है factors की जदी बात की जाए कि क्या क्या factor है जो untimely aging में हमको धकिलते हैं या हमारा untimely aging करा देते हैं क्या लगता है आपको खान पान रुचा जी कह रही है lifestyle amazing wonderful wonderful answers you are giving तो आप आप सिंग्ड है हमारे साथ येस आपने जो answer दिये हैं एकदम आसपास सारे के सारे answer सही है मैं उनको tabulate कर देता हूँ आपने सारे answer दे दिये लगबग पहला तो things you eat you are what you eat ऐसा कहा जाता है आप जो खाते हैं वो सबसे ज़्यादा है तो things you eat और अब modern जमाने में शहरी जमाने में chemical के जमाने में milout के जमाने में और सारे processed food के जमाने में ready to eat ready to mix ready to cook के जमाने में हम जो खा रहे हैं उसमें ही सबसे ज़्यादा problem दूसरा unhealthy eating habit जो खा रहे हैं वो तो एक बात है लेकिन eating habit कैसा है what you eat when you eat how much you eat how you eat आप एक पनीर खा रहे हैं प्रोटीन बढ़िया है लेकिन पनीर का पकॉरा जदी खा रहे हैं और वो भी trans fat में दुबा दुबा के तो फिर उसका क्या purpose है तो उन तरीके से वो फर्क भी आएगा pollution सबसे बड़ा कारण आज आप देखें महानगरों की स्थिति आप देखें pollution का level और क्यों pollution हवा में pollution नहीं है सब चीजों में pollution है तो pollution की बात करें stress की बात करें anxiety की बात करें आप कितना stress ले रहे हैं इसका आपके aging से सीधा सीधा संबन दे किसी चीज का stress हो सकता है आपका personal stress हो सकता है परिवारी का stress हो सकता है आर्थिक stress हो सकता है आपका नौकडी business का stress हो सकता है work pressure का stress हो सकता है stress कुछ भी हो सकता है और वो stress बच्चों का stress हो सकता है वो stress एक बड़ा कारण junk food एक बड़ा कारण और जब junk food को हम junk food नहीं मानना चाहते क्योंकि आज तो हम food delivery app पे ही चलते हैं और हम जो कुछ भी खारे होते हैं perhaps वो fast food junk food ही होता है poor liver और sluggish liver एक बड़ा कारण बन सकता है smoking एक कारण बन सकता है alcohol दारू पीने वाले का एक कारण बन सकता है दवाईयां जो हम खा रहे हैं डॉक्टर के बताने पे या बिना बताए दवाईयां जो हम खा रहे हैं दवा के दवाईयां खा रहे हैं वो भी एक बहुत बड़ा कारण है तो ये तो बात हुई factors की कि early aging के भाई क्या-क्या factors है या premature aging के क्या-क्या factor है अब ये premature है या timely aging है ये कैसे पता करें how to differentiate मैंने आप से एक सवाल पूछा आप मुझे chat में reply दें मेरा मैं 52 years का हूँ मेरा जदी कोई age दिख रहा है तो ये जद पता करें ठीक है ये factors तो ने समझ लिया ये कैसे पता करें कि भाई ये timely aging हो रही है कि जल्दी जल्दी हो रही है yes give answers अब निंदर जी कह रहे है कराड़ा scanner से yes और क्या ये कैसे समझेंगे कि भाई ये timely aging है या early aging हो गई इसके लिए इस बात की clarity होनी चाहिए कि क्या होता है aging होने पे hope you are understanding what I'm trying to say कि क्या होता है aging होने पे पहले ये तो पता चले तब हम पता करें कि मेरा वाला जो है वो timely हो रहा है कि जल्दी हो रहा है so क्या क्या होगा science of aging की बात कर लेते है quickly अगले देड़ दो minute में Sense of aging क्या क्या हो सकते है आप सब Science of aging है बट मैं ये बताना चाहता हूँ, जानते हैं, बट मैं ये बताना चाहता हूँ, कि most people, जादतर लोगों से जदे आप पूछे हैं, और आप भी उसे agree होंगे, जादतर लोग ये कहेंगे, और या ऐसा सोचते हैं, कि aging का मतलब हुआ कि skin पे जुरियां आ गई, या बाल सफेद ह हो गए, या ग्रे हो गए, ये सनो, जादतर लोग यही समझते हैं, कि बुढ़ापे का मतलब कि skin पे जुडियां आ गई, और बाल सफेद हो गए, बट इस इट ऐसा है क्या, अभी तो आप देखें, तो 30 साल के उमर वाले का भी बाल सफेद हो जाता है, बाल जढ़ जाता है होता है कि नहीं, तो अब तो वो वाली चीज को connect करेंगी, बाल सफेद हो गए, इसकिन में wrinkles आ गए, तो वही हम बुड़े हो गए, इसलिए आईए जानते हैं, कि aging होने पर सही में क्या-क्या issue होता है, या सही में क्या-क्या issue को हम aging कह सकते हैं, science के हिसाब से, तो quickly हम run जैसा हम ने बोला, देर दो मिनट में इस बात को खतम करेंगे, क्योंकि यह सब प्रस्तावना है, ताकि मैं आपको अपने subject पर properly बता पाऊं, तो सबसे पहले तो science of aging में हम लेते हैं कि science of aging क्या-क्या है, gray hair, hair fall है, skin sagging है, dark spot है, age spots जिसको कहते हैं कि आपके चेहरे पर कोई spots आने लग गये, wrinkles है, जुर्वियां परने लग गई, skin ढीला परने लग गया, sadness है, आपको थकान होती है, energy level आपका कम होता है, या फिर आपका battery down होने लगता है, simple language हैं बोलें तो, जल्दीब down होने लगता है, आप दोपर के बाद थका-थका सा महसूस करते हैं, या फिर आप आपको caffeine, nicotine की बहुत सारी जरूरत पढ़ती है, शुटा लगता है, या चाय, coffee लगता है बार-बार, तो ये जो पूरा का पूरा process है, ये तो हुआ, लेकिन एक और चीज़ आती है, जिसमें कि आप अपने stress को, stress ज़्यादा हो रहा है, और stress किसी को हो सकता है, लेकिन आप stress को handle कैसे करते हैं, आप अपने irritation को manage कैसे करते हैं, तो जदि आप अपने stress और irritation को manage नहीं कर पा रहे हैं, handle ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, तो ये aging की लक्षन दे रहा है, कि ये हो रहा है, how you react to your stress और anxiety, lack of laughter, lack of charm is also aging, आप देखेंगे कि बच्चा जो है, एकदम बढ़या से मु तो ये जदि कम हो रहा है, तो ये भी aging है, तो ये तो एक बोलचाल की भासा में हम आप जैसा समझ रहे हैं, उसके हिसाब से हमने आपको कुछ reasons बता दिये, now let us talk about, मैं कुछ science के बाते बताऊं कि जो आपका aging से connected है, और मैं चाहूंगा कि आप एक-एक को relate करें अपने से, आ हो सकता है, कि आप 35 साल के हो सकता है, आप 70 साल के हो, 80 साल के हो, आप जिस age में भी हैं, आप इसको relate करें, कि मैं जो एक अभी point रखूंगा, उसको आप relate करें कि आप उसमें कहां पे हैं, quickly आप अपने मन में और decision भी अपने पास ही रखें, let us talk about quickly, सबसे पहला, तो change in cardiovascular system, ये एक होता है, aging होने पे, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, मैं इसारा कर रहा हूँ, 60 साल के आसपास, उसके उपर, क्या होगा, तो cardiovascular system में change आएगा, मतलब क्या होगा, जो आपका blood vessels है, arteries हैं, जो धमनिया हैं, वो stiff होने लगेंगी, stiffening of blood vessels होगा, और as a result क्या निकलेगा भाई, तो result निकलेगा कि आपके heart को और ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, hard work करना पड़ेगा, blood को pump करने के लिए throughout the body, तो heart पे ज़्यादा मशक्कत करने का काम सुरू हो जाएगा, ये aging क्या एक पैचान है, आप इसको अपने पास गिनते रहिए, दूसरा, आपका bone, आपका joint, muscle, इस पे भी जो है, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, bone जो है, shrink होना शुरू करेगा, उसकी size में कमी आएगी, density में कमी आएगी, आपने देखा होगा कि कोछे fit का आदमी है, और एक aging होने पे वो तोड़ा सा height उसकी कम हो जाती है, तो सारा कुछ उसको हड़ियों को कमजोर ब बढ़ेगा, muscle का क्या होगा, तो muscle जो है, strength अपना lose करेंगी, endurance कम करेंगी, flexibility कम करेंगी, muscles, तो ये सब चीजें aging का पहचान है, अब जदी आप 35 साल के हैं और आपको भी ऐसा हो रहा है, तो आप समझें कि aging वहाँ पे आ रही है, premature हो रही है, और जदी आप 70 साल के हैं, और आ आपका जो पाचन तंत्र है, उसमें बहुत सारा फरक आता है, जैसे जैसे age बढ़ेगा, age बढ़ने पे क्या होगा, आपका पाचन कम जोड पड़ जाएगा, जटरागनी धीमी पड़ेगी, आपका metabolism जो है, slow हो जाएगा, weak digestion हो जाएगा, मतलब क्या होगा, कि आप कुछ ख खा रहे हैं, जबकि metabolism कम हो के बहुत कम हो चुका, तो आपको खाना metabolism के हिसाब से करना पड़े या metabolism को बढ़ाए रखना पड़े, something, तो weak digestion और यह सारा issue आएगा, और कुछ की बात करते हैं, और क्या है, आपका bladder, आपका urinary tract जिसको कहेंगे, उसमें सीधा सीधा फरक दिखे मैं आपके चैट को सामने रखा हूँ, आपके bladder और urinary tract में problem आएगा, bladder becomes less elastic, उसकी जो संकुचन है, वो elasticity है, उसमें कमी आ जाएगी, frequent urination आएगा, बार बार पिशाब करना पड़ेगा, आप रात में सोते थे, सुबह सीधा जगते थे, अभी रात में एक दो बार जग रहे ह इसका मतलब क्या हो रहा है, bladder और urinary tract में issue आ रही है, हो सकता है कि आपकी उमर 35 साल हो, लेकिन issue आ रही है, bladder का जो muscle है, या pelvic floor muscle जिसको कहते हैं, वो कमजोर होने लगेगा, तो क्या करेगा ये, आपके ये bladder को empty पूरा नहीं करेगा, जब empty नहीं करेगा, तो आपका bladder control lose होने ल जाना है, time पे toilet जाना है, pressure में रहें, तो ये सारी चीज़ें होंगी, और बुरुषों में तो और एक problem होगा, वो क्या problem है, सबको पता है, क्या type करेंगे, वो problem है, आपके prostate का enlargement, prostate का inflammation होना, तो prostate enlargement होगा, और वो चीज़ जो होए, वो आपको एक अलग तरीके के problems create करेगा, तो ये bladder urinary tract जो है, आपको aging पे देगा, memory और thinking पे काफी फर्क पड़ता है, पड़ता है, yes or no, keep typing, memory thinking पे बहुत फर्क पड़ता है, आपका brain जो है, बहुत सारे changes से गुजरता है, जैसे जैसे हमारी उमर बढ़ती है, और होता क्या है, ये memory को affect करना शुरू कर देता है, आप के सोचने की छमता, thinking का तरीका उस पे फर्क पड़ने लग जाता है, ये बात होती है, और इसी लिए हम बोलचाल की भासा में क्या कहते हैं, कि कोई बुजर्ग ने कुछ बोला तो बोलचाल की भासा में slang language में कह देते हैं, कि वो सठिया गए है, age हो गई है, सठिया गए है, बोलचाल की भासा में गलत बोल दिया, लेकिन actually में एकदम बुजर्ग आदमी जो है, थोड़ा सा thinking उनका process different हुआ, और इसी में देखियेगा कि कोई बुजर्ग जो हमेसा active है, कोई mobile पे कर रहा है, कोई लिख रहा है, कोई देख रहा है, कोई बात कर रहा है, वाक कर रहा है जदी आइडिल छोर रहा है, तो वहाँ पे धीमा पढ़ते चला जाएगा, so protecting the brain is important, अपने brain को protect करना है, और इसके लिए ये इंतियार मत करिए कि अभी तो 70 साल के हुए नहीं है, अभी क्या जल्दी है, बिल्कुल जल्दी है, ये कब कहां से असर शुरू करेगा, आपको इस पे alert रहना है, आपका brain एक ही brain है, उसको बहुत संभाल के रखना है, now let us talk about आपके eyes के बारे, आपके ears के बारे, इस पे भी फर्क पड़ता है ये सनो, जैसे जैसे उमर बढ़ती है, इस पे भी फर्क पड़ता है, दिखाई और सुनाई देने में तकलिफ होने लगती है, बोलते हैं, उचा सुनते हैं, उसको दिखता नहीं है, ऐसे problem आते हैं कि नहीं, आप अपने घर में देखेंगे कि जदी कोई senior है आपके घर में, तो TV का volume जो है बहुत ज़्यादा रहेगा, आपका कान फटेगा लेकिन उनको पता नहीं चल रहा है, क्यों? क्योंकि सुनाई दिखाई में बहुत फर्क आ गया, पहले में और अभी में, आई साइट में problem आता है, difficulty हो गया किसी चीज़ पर focus करने में, aging से एक और चीज़ होगा कि आई के lens पर असर आएगा, और simple चीज़ होती है कि वो आपका clouding हो जाएगा, उसके उपर धुंदला दुदिया परत cataract, मोतिया बिंद, कितने लोग सुनते रहते हैं न, एक age में मोतिया बिंद हो गया, अब एक आदवी ने समझ लीज़े कि 65 साल का हुआ, 70 साल का हुआ, उसने मोतिया बिंद का operation कराया, और मुझे अभी एक पिछले week कोई हमारे पैचान के हैं business related, तो हमें पता चला कि वो 43 के हैं और उनका मोतिया बिंद का operation हो गहां, आपने भी सुना होगा कि मोतिया बिंद का operation हो रहा है बहुत सारे लोगों का जो कि अभी 40-50 के बीच वेश एक तो यह डिपेंड कर रहे है कि आपने उस आँख को कैसे सम्हाल के रखा, आपने उस कान को कैसे सम्हाल के रखा, आ भाई वो कान कितना साइं साइं करेगा, कितना गंगन करेगा, कितना सुनेगा, कितना नहीं सुनेगा, तो कान का, आँख का भी फर्क पड़ेगा, उंचा सुनाई देने लगता है, मतलब यह difficulty होगी, सुनने में तो difficulty होगी, लेकिन high frequency सुनने में difficulty होगी, तो इसलिए देखिए बहुत सारे वो टेस्ट आते हैं आज कल आपके WhatsApp में भी आ जाते हैं आज कल तो जिसमें की कहते हैं कि यह frequency नहीं सुनाई पड़ी मतलब आप इस साल के हो या इस साल के हो या इस साल के हो होता ना ऐसा तो वो frequency है जो बता रहा है कि उतनी frequency तक आप सुन पा रहे थे, उसके बाद गेज में उतनी frequency नहीं सुन पाएंगे, लेकिन पता चला कि 60 साल के frequency को आप 40 में नहीं सुन पा रहे हैं, ऐसा होता है ना, तो ये मैं बात कहना चाहरा हूँ कि आँख और कान का ख्याल रखने की जरूरत तो आप देखिएगा वो कैसे दिखते हैं, और ये teeth पे हम तब तक ध्यान नहीं देते, तब तक बिलकुल ध्यान नहीं देते, हम सुबह एक बार ब्रस कर लिए, साम को रात को एक बार ब्रस कर लिए, तो बहुत हो गया, हम बिलकुल ध्यान नहीं देते, और बिलकुल नही क्या होगा पूरी दांत लगेगी लेकिन आप देखेंगे कि बहुत लोग आपको बुजुर्ग ऐसे मिलेंगे कि जो कि दांत से गन्ना खा रहे हैं और वो बढ़िया से सब कर रहे हैं और कोई प्रावलम नहीं है तो दांत एक तो हुआ कि डेंचर लग गया आपका लेकिन उ आप में एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट है और इसका ध्यान बहुत जादा रखने की जरूरत है दिस इस सम्थिंग आपका वजन भी बहुत इंपॉर्टेंट है वजन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जैसे जैसे आपका एज बढ़ता है आपका बॉड़ी जब कालिडी बॉर्न करता है मतला मेटबोलिजम हो रही है तो जो यह मेटबोलिजम है वो एज के साथ साथ धीमा पड़ता चला जाता है धीरे होता चला जाता है और फिर क्या होता है कि आपकी एक्टिविटी डिक्रीज होने लग जाती है और तब आप उतना ही जदी खा रहे हैं जितन वेली प्रकार होड़ी, वो प्रकार क्या है? तो वो प्रकार है कि आपका वेट कम होता चला जाएगा, गिरता चला जाएगा, गिरता चला जाएगा, मतलब इस लेवल पे चला जाएगा कि जो आपका essential muscles है, hip के पीछे, इधर, उधर, जिस पर कि आपको support चाहिए, वो muscles भी कम ह बजर्ग लोगों का, वो muscle जो है, वो कम होता चला जा रहा है, वो वजन कम होता चला जा रहा है, जिसको सारकोपेनिया कहते हैं, और वो ज़्यादा होता है, वहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि वो तेजी से muscle कम होता चला जाएगा, बाद में आपको उसको reverse नह नहीं हो, ये ध्यान रखना है, fat gain नहीं हो, muscle gain हो, अब बात करते हैं sexuality के, sexuality में भी काफी फर्क पड़ेगा, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगा, age के हिसाब से, आपकी sexual need, आपका performance, काफी कुछ फर्क पड़ता चला जाएगा, women के लिए vaginal dryness जैसी चीज़ें, men के लिए impotency जैस पता चलेगा, तो आपने notice किया कि क्या क्या पता चलेगा, cause of aging की बात करें, और science की बात करें, तो एक कारण आता है, और वो कारण है oxidative damage, आखिर ये aging होता क्यों है, oxidative damage, ये major theory है, oxidative damage वाला, क्योंकि ये theory ये कहता है, कि हमारा metabolism ही कारण है, हमारे aging का, फिर से सुनिया, हमार metabolism ही कारण है, हमारे aging का, क्योंकि इस theory के हिसाब से, aging is a by-product of normal metabolism, about 2-3% of the oxygen atoms taken by the mitochondria are reduced insufficiently to reactive oxygen species, जिसको हम ROS कहते हैं, तो आइए इसको quickly समझ लेते हैं, quickly, 2 minute में, कि ये oxidative damage actually है क्या, जो हमारे aging का कारण बन रहा है, ready हैं, oxidative damage क्या है, type ready है, आप chat box में, oxidative damage ये क्या चीज़ है, जो major major कारण है हमारे aging का, जो age के हिसाब से होता है, लेकिन pre-pond हो जाता है, जल्दी-जल्दी होने लग जाता है, तो जदी हम कारण जाने हैं, तो हम उसको बचा सकते हैं, मैंने एक oxidative stress को समझाने के लिए एक पस्वीर यहां रखी है, सबसे left side वाला आपका normal cell है, सरीर अशंख्य कोशिकाओं से बना है, trillions and trillions of cell, ये एक cell है उसमें का, अशंख्य कोशिकाओं में का एक कोशिका है, ये normal cell है, स्वस्थ cell है, इसका free radical जब होएगा, oxidative damage लेगा, तो ये ऐसा होगा, और उसके बाद more severe oxidative damage लेगा, तो इसकी हालत ऐसी हो जाएगी, जैसी यहां पर दिख रही है, तब आप समझें, कि ये इस scenario में जाएगी, इसको ऐसे समझें, कि आपने एक save खाना था, save को cut किया, plate में रखा, और 2-4 minute आपने छोड़ दिया, plate में save की क्या condition हो जाएगी 5 minute के बाद, ऐसी हो जाए जो है, खड़ाब होने लग गया, अब इसके साथ मैं एक और तस्वीर रख रहा हूँ और आप relate करें इसको, ये fresh शेव था, ये जो है oxidize हो गया, oxidative stress की वज़े से, ये fresh skin था, young skin था, oxidative stress ले लेके, अब वो जो है aging दिखाना शुरू कर दिया, यही आप योगा कर रहे हैं, जुंबा कर रहे हैं, बहुत जादा fitness वाले हैं, आपका वो skin वैसा नहीं हो रहा है, yes or no? हेमा मालिनी का उस age में face वैसा नहीं हो रहा है, किसी दूसरे का हो रहा है, yes or no? किसी का आप ले लें, आप एक ले लें, कोई दूसरे personalities का, आप चेक करें, उनका face different है, why? लिकुश व पता नहीं चल रहा है, oxidative stress, अब इसको और एक तस्वीर से समझते हैं, normal cell, free radical जदी उसका हुआ, और cell oxidative stress से किस तरीके से damage हुआ, मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पैसा है, कि आपके परिक्रमा कर रहे हैं यह electrons, तो आपका यह सब देखिए pair में है, green वाला में सब कुछ pair pair में यह जदी एक तूट गया, तो यह free radical बन गया, यह जो सफेद वाला है, यह free radical है, और यही free radical क्या करेगा, आपको जो है, aging की तरफ ले जाएगा, क्योंकि यह oxidative stress कर रहा है, तो quickly समझे कि यह pair pair में है, proton neutron, और इसको जो है, हमेसा pair में रहने की ज़रूरत है, यह pair में ही रहता लेकिन जदी यह stress लिया, यदि यह smoke किया, यदि यह गंदा खाया, यह chemical लिया, यह नहीं सोया, कुछ इस तरीके की problems किया, तो एक तूटेगा, एक तूटा, तो यह unstable हो गया, यह पहला वाला unstable हो गया, क्योंकि यह pair इसका तूट गया, जैसे यह unstable हुआ, यह बाजू वाले क चीनता चला जाएगा, और हर बाजू वाला, जो है, unstable, unstable होता चला जाएगा, जो chain reaction चलो होगा, इसलिए एक cell cancerous हुआ, तो chain reaction होगा, सारे के सारे cancerous होते चले जाएगे, यह पूरी की पूरी थेरी है, और यह इस तरीके से काम हो रहा है, free radical जो है, इस तरीके से attack करेगा, और फिर वो oxidative stress लेता चला जाएगा, और यही antioxidant जदी आप लेते हैं, आहार में कोई और तरीके से, तो क्या हो रहा है, देखिए antioxidant उसको एक दे रहा है, उस free radical को pair देके pair बना दे रहा है, और settle कर दे रहा है, इसलिए आपका आहार, आपका बिवार, आपका exercise सब कुछ काम का ह जो अभी हम बात करने जा रहे है, quickly screen पे आप देखें, तो एक tomato है, tomato खराब हुआ, और tomato पूरा सड़ गया, normal cell है, खराब हुआ, और cell पूरी तरीके से बरबाद हो गया, तो this is what is happening inside the body, किसको एक कोशिका का photo है, असंखे कोशिकाएं हैं, और यह काम हो रहा है, असंखे कोश of cells जो हैं, नए बन रहे हैं, और millions उसके destroy हो रहे हैं, और यह process continuous on है, आमदनी अठनी खर्चा रुपईया होने लगे, तो पैसा बचेगा क्या, yes or no, type in the chat box, जदी हमारा आमदनी अठनी रहे, खर्चा रुपईया होने लगे, तो पैसा बचेगा क्या, पैसा नहीं बचेगा उसी तरीके से, cell आपके बन रहे कम, और जदी damage ज़्यादा होने लग गए, तो बुढ़ापा इसी को कहेंगे, aging इसी को कहेंगे, इसी लिए जब हम young होते हैं, तो हम grow हो रहे होते हैं, मतलब बढ़या हो रहे होते हैं, और फिर ढलने लगते हैं, अब यह ढलान कहां से सुर 35 पर ही सुरू हो जाएगी, 32 पर ही सुरू हो जाएगी, या 55 पर जाके होगी, 65 पर जाके होगी, या जब सुरू होगी, तो कितना fast steep जाएगी, कि slow जाएगी, ग्राफ कितना steep रहेगा, तो यह final image आपके सामने मैंने रखा, this is oxidative stress, various regions से हो रहा है, oxidative stress का reasons बहुत सारा है, unhealthy food, lifestyle, stress अपने आप में एक region है, बहुत जादा तनाव में रहते हैं आप जदी तो, sleep deprivation, यह हर लोग रह रहे हैं आज की date में, जहाँ पे आप web series देखते हैं, आप लेट तक lifestyle में रहते हैं, कुछ work में रहते हैं, office में रहते हैं, screen, Instagram करते रहते हैं, तो disease कोई है, किसी को diabetes है, कि किसी को कुछ और है, किसी को कुछ और है, उन दवाईयों, उस बिमारियों के लिए कोई दवाई खा रहा है, तो drugs और medicine भी इसके कारण है, सुटा मार रहा है, smoking कर रहा है, tobacco चबा रहा है, पूडिया डाल रहा है मुँ में, या फिर oxidative stress के यह सारे के सारे regions हो सकते हैं, free radicals ब बोले फिर यह नहीं करना है, यह नहीं करना है, यह नहीं करना है, तो होगा कैसे, हो पाएगा क्या, जदि सब लोग यह कहें कि यह करना ही नहीं, यह करना ही नहीं है, तो होगा क्या, तो आप actually इससे बचने के लिए क्या कर रहे हैं, what are you doing currently to address this, type in the chat box, आप क्या कर रहे हैं यह मैं जानना चाहता हूं चलो यह सब समझ लिया problem समझ लिया गुरापे का कारण समझ लिया oxidative stress को भी समझ लिया लेकिन हम इसके लिए क्या कर रहे है करन साहुजी बोल रहा है मध्य प्रदेश से कि कुछ नहीं क्या कर रहे है actually कुछ नहीं कर रहे हैं सही है कुछ नहीं कर रहे है कुछ लोग लिख रहे हैं liver kidney cleanse कर रहे हैं supplement ले रहे हैं कुछ exercise कर रहे हैं amazing तो बहुत सारे लोग कुछ कर रहे हैं पर जदी जाधतर लोगों से आप पूछेंगे कि भई यह oxidative stress के लिए क्या कर रहे हैं तो actually कुछ नहीं कर रहे हैं और जदी कुछ कर भी रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं तो वो shortcuts ले रहे हैं shortcut का मतलब क्या होता है कि कोई ऐसी खास तरीके का diet follow कर रहे हैं कोई ऐसा कर रहे हैं कोई ऐसी कुछ लगा रहे हैं कुछ बता रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा shortcut ले रहे हैं हम root को जान भी नहीं रहे हैं और root में जाना भी नहीं चाह रहे हैं तो this is an area कि कुछ नहीं कर रहे हैं आप सब लोगों ने बड़या बड़या answer दिया और तो एक मैं आपको तस्वीर दिखाता हूँ जो आपको relate करें और relate करें तो आप यह टाइप करें यह तस्वीर है मालेजे कि कोई व्यक्ति यह व्यक्ति है जो late night में अंधेरे room में blue ray देख रहा है अपना mobile पे और scroll नहीं कर रहा है वह actually पढ़ रहा है स्क्रॉल करके पढ़ रहा है कि यंग रहने लिए बुढ़ापे को डिले करने के लिए क्या करना चाई है तो आपको लग रहा है कि this is a good thing to do कि आप जो कर रहे हैं वो आपको बुढ़ापे की तरफ ले जा रहा है मैं लिज गिव स्माइली इन दे चैट बॉक्स जदि आपको यह यह चीज रिलेट कर रही है कि हम सिर्फ पढ़ने का सारा नहीं कर रहा हूं मैं कह रहा हूं कि इस तरह की चीजें हम कर रहे होते हैं लगातार और हम समझ रहे होते हैं कि हम अपने बुढ़ापे को डिले करने की ब कि आप solution की बात करें और solution को ढूंडें और लोगों से बात करें एक्सपर्ट से बात करें कुछ डॉक्टर से भी बात कर लें तो वो क्या बताएंगे आपको कि यह मत करो वो मत खाओ ऐसे मत करो वैसे मत करो होता है कि नहीं yes or no और बहुत सारे ऐसे चीज जो आपको बताये जिससे आप convinced हैं लेकिन आप उसको नहीं कर सकते। मैं मान लोगी बताओं कि नहीं ऐसा करने से ऐसा होता है यह ऐसा नहीं करना चाहिए तो कोई शौक से तो करने ही रहा है। मान लिजी एक मिनट कि आपके बहुत सारे दोस्त हैं और दोस्त समुसा ही खाते हैं तो आप समुसा खाओगे कि नहीं है तो कि आपके फ्रेंडस बड़ा पाओ ही खाते हैं उस टाइम में तो आप क्या करोगे। आप बोलोगे कि मैंने सन्यास ले लिया है या क्या बोलोगे हाँ लेकिन जदि आपके फ्रेंड जदि healthy foods वाले हैं तब healthy foods करोगे अफकोर्स आपने फ्रेंड का circle बदल सकते हो वो सब चीज़े कर सकते हो लेकिन वड़ा पाओ या समोसे का example देखे मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि लोग जो हैं बहुत सारा चीज़ ले लेते हैं कि ये तो possible नहीं है तो possible नहीं है तो फिर possible किया है तो फिर सीदे-सीदे aging की तरफ जाना है possible और तो कोई तरीका है नहीं येस ऐसा ही होता है बट मैं कहता हूँ कि ये possible है या नहीं है इसको बहुत clear रखिए ज़िमान लिजे कि possible नहीं है तो बिलकुल उस पर try मत करिए आप अपने बारे में चेक करिए कि possible है कि नहीं और उस पर try मत करिए क्योंकि half try करेंगे आप सोचते कर भी रहे हैं और हो भी नहीं रहे और मैं follow करता हूँ डॉक्टर प्यूस सकसेना को जो cleansing therapy के प्रनिता है और उनका theory ये है कि वो कहते हैं कि खाओ प्यो मस्त रहो क्लिंज करो स्वस्त रहो और वो दवा मुक्त रहने की सला देते हैं और actually मैं दवा मुक्त रखते हैं सबको और वो होता है कैसे होता है क्योंकि वो practical बाते करते हैं और वो practical natural theory की बाते करते हैं तो इसलिए मैं आपको इस session में आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो कोई भी ऐसी चीज नहीं बताने जा रहा हूँ जो की मुश्किल है करना और आप बोलेंगे कि ये तो फिर इतना तो चेंज नहीं कर सकते इतना तो नहीं हो सकता तो मैं आपको कोई असंबह कोई मुश्किल चीज आज इस session में नहीं बताऊंगा I am going to give you nine secrets nine powerful secrets जो कि ऐसे चुटकी बजा के आप incorporate कर पाएंगे और वो इतने आसान होंगे कि अपने day-to-day habits में बिना कोई बड़ा बदलाव लाए आप उनको apply कर सकते हैं और बारी-बारी से use कर सकते हैं Are you ready? Nine super secrets मैं आपको देने जा रहा हूँ ताकि आप अपने aging को slow down कर सकें और कुछ हद तक reverse भी कर सकें Amazing और भी ready चाहिए मुझे जितने लोग हैं सब लोग से request है कि आप type करें ready because मैं आपको nine habits देने जा रहा हूँ अभी nine secrets to slow down your aging और वो सारे के सारे secrets आसान होंगे practical तरीके से apply करने वाले होंगे और सारे के सारे 100% natural होंगे और भले आप इसका note बना ले अपने पास अब उसको ध्यान में रखें और हो सकता है कि नौ में से तीनी आप apply कर पाए अगले महिने एक और apply करिएगा दो महिने के बाद पांचमा भी apply करिएगा कोई फर्क नहीं पड़ता but slow and steady दीरे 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 बिना कोई बड़ा बड़ाव लाए आप उसको इस्तमाल कर सकते हैं and I'm really overwhelmed कि आप लोग इतना सारा response मुझे दे रहे हैं सारे लोग ready हैं almost everyone is ready and that's really amazing loving this response और आप ऐसे ही अपना response बनाए रखे अब मैं बात करता हूँ इनके बारे में but in secrets को सुरू करने के पहले मैं आपको ये बताऊ कि सारे के सारे जो secrets मैं आपको देने जा रहा हूँ वो based हैं inside out approach पे पूरी की पूरी जो aging है ना ये काम करती है inside out approach पे कहने का मतलब कि मेरे चेहरे पर यदि जुर्या आने लग गई तो मैं यहां पे कौन सा क्रीम लगाऊंगा इस से जुड़ियों का संबंध कम होगा मैं अंदर क्या करूंगा उस से कम संबंध ज़्यादा होगा inside out मैं क्या खाऊंगा मेरे बाडी के अंदर क्या डालूंगा उस पे ज़्यादा फर्क पड़ेगा इसके बजाए कि मैं उपर क्या लगाऊंगा और कौन सा ट्रीटमेंट कराऊंगा मेरे बाल में ज़्यादी प्रॉब्लम आ रही है तो मैं बाल का सालोन में और इसमें जाके पारलर में क्या करवाऊंगा बाल का इस पे कम असर होगा ज्यादा असर इस बात पे होगा कि मैं बाल को nutrition क्या दे रहा हूं potion क्या दे रहा हूं बाल का care क्या कर रहा हूं scalp का health का क्या कर रहा हूं agree है कि आप मेरे से तो ये कहते हैं inside out approach और ये natural approach है यही approach हमारे बुजर्ग लेते थे हमारे parents, हमारे पिता जी, हमारे दादा जी नाना जी लेते थे और तब देखिए कि वो अभी तक स्वस्त हैं और स्वस्त रहते थे क्यों? क्योंकि उनका approach inside out था अभी का approach outside से हम अंदर डालते यह कर लेंगे हम तो ये वाली चीज मैं आपको दे देना चाहता हूँ, nine benefits बताने के पहले, sorry, secrets बताने के पहले ताकि आप एकदम clear रहे हैं कि सारे के सारे secret inside out approach पे हैं और इसलिए बड़े आसान हैं बड़े simple हैं और आप इसको आराम से कर सकते हैं तो चलिए हम एक एक करके समझते हैं द्यान से सुनियेगा अब चलिए मैं आपको secret देता हूँ एक एक करके, one by one सबसे पहला secret good sleep, अब आप कहेंगे किसमें नया क्या है, वहीं सब लोग कहते हैं कि सो जाना नया है, मैं आपको बड़े आसान तरीके से बता रहा हूँ कि good sleep आप कैसे ले सकते हैं बिना बहुत बड़ा बदलाओ किये हुए सबसे पहले तो ideal sleep habit को आप follow करें, अब मैं कैसे आसान बता रहा हूँ, इसको ध्यान से सुने आप जो है, अपने ideal sleep habit को follow करें और इसको दोनों तरीके से देखें sleep को आप दोनों तरीका क्या है, कि sleep जो आपका है, वो age के साथ कम होता चला जाता है, अग्री है आप? Please keep typing in the chat box, जैसे जैसे आपकी उमर बढ़ेगी, sleep कम होती चली जाएगी और जितना आपका sleep deprivation आप करेंगे, उतनी age तेजी से बढ़ती चली जाएगी दोनों connected है कि नहीं? दोनों जरूरी है और sleep का ध्यान रखना है lack of sleep, आपको आपकी aging को speed up कर देता है, so sleeping well और sound is जरूरी है anti-aging के लिए और इसको माना जाता है कि anti-aging का एक excellent habit है sleep की quality को बनाए रखना अब sleep essential है for so many reasons, इसका लेना देना आपके circadian rhythm से है इसका लेना देना आपके immune system से है और वो सारे चीज़ों का लेना देना आपके aging से है अब कैसे बढ़ाएं sleep quality एकदम easy तरीके से small small things will count take care of your circadian rhythm take care of your pineal gland अब pineal gland है आपके gland, mind के अंदर एक छोटी से matrasize की gland जो light देखके decide करती है कि अब जो है sleep hormone produce करना है कि नहीं sleep hormone क्या है? melatonin produce करना है कि नहीं और जदी आपने light ही नहीं बंद किया है सोते समय तक mobile को ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो light कहां बंद किया? LED light में आप हैं और mobile में हैं और screen में हैं और TV में हैं तो melatonin तो बनाया नहीं न? जो बनाया ही नहीं तो वो काम कैसे करेगा? sleep तो melatonin बनेगा produce होएगा तो sleep होएगा yes or no? please keep typing तो ये pineal gland का ख्याल रखें हम rhythm का ख्याल रखें circadian rhythm के लिए sunrise के पहले उठना पड़ेगा तो सब rhythm का ख्याल रखें और जदी sufficient melatonin आपका बनेगा तो वो sleep hormone आपके काम में आएगा एक और trick, छोटी सी trick मैं बोला छोटी छोटी बाते करेंगे एक छोटी सी trick मैं आपको दूँगा इस secret में कि आप sleep की तैयारी करें हम sleep की तैयारी करते हैं क्या? बहुत कम लोग हम हर चीज की तैयारी करते हैं yes or no, meeting की तैयारी करते हैं कहीं जाने की तैयारी करते हैं घूमने जाने की तैयारी करते हैं walk पे जाने की तैयारी करते हैं sleep पे जाने की तैयारी करते हैं क्या yes or no मैं कहूंगा कि साइद आप पूछ लेंगे तो 90-95% लोग, सायद 99% लोग sleep की तयारी नहीं करते हैं एक ऐसी चीज जो 7-8 गंटे के लिए आप करने जा रहे हैं जिससे आपके पूरी longevity का, repair का, aging का, resumination का सबका लेना देना है, detoxification का लेना देना है उसकी हम कोई तयारी नहीं करते हैं देखे हम सब चीज की तयारी करते हैं, खाने की तयारी करते हैं, मिटिंग की तयारी करते हैं, बातचित की तयारी करते हैं और फिर जाके सीधर सो जाते हैं, सोने की क्या तयारी करनी है, जाके सीधर लिट जाना है वहीं पर problem है और मैं ये चोटा सा ट्रिक आपको दे रहा हूँ जिसको आप याद रखें और वो ट्रिक ये है कि हम हर चीज की तो तैयारी किये इसकी ज़िदी तैयारी करने लग गए तो काम हो जाएगा क्या तैयारी है इसकी कोई जरूरी नहीं कि आप नहाएं ही कुछ लोग नहाते हैं इजी होते हैं आप नहाएं बहुत अच्छी बात है रिलाक्स होएं बहुत अच्छी बात है लेकिन जदी नहीं नहाया तो अटलिस्ट फेस्ट वास्ट कर लें अपना फीट जरूर वास्ट कर लें फीट जो है तो भी उसको अच्छे से वास्ट कर लें जदि नहां धो लें आमपीट वगरा क्लियर हो जाए तो और बढ़िया तो आप फ्रेश हो गए ईजी हो गए फ्रेश और इजी क्लोथ पहन लिया धीला क्लोथ पहन लिया तेंपरेचर कंट्रोल कर लिया जिस भी Theatr में जाते हैं आप कोई लंबा बस जर्णी में बैटने जाते हैं बस के अंदर तो क्या करते हैं पानी कम प recruiting लेकिन मैं पानी कम प्यूंगा बोटल है मेरे पास लेकिन कम प्यूंगा कifferentर तो पर मैं ढूनते बैटूंगा वाश्रूम तो मैं इतनी तैयारी कर रहा हूं लेकिन सोने जा रहा हूं तो मैं कोई तैयरी नहीं कर रहा हूं कोई जदि ये चाय कॉफी के बहुत ज़्यादा सौकीन है तो स्लोडाउन कर दें तीन बजे के बाद कम कर दें और फिर चमत कर दे के क्योंकि कैफीन की ज़रूरत नहीं है उसके बाद स्लोडाउन करें कैफीन चार गानच गंटे पहले बंद हो जाने चाहिए बिलकुल और हिल्दी बाद तो यह है कि छे गंटे पहले कैफीन बंद हो जाने चाहिए सोने के तो यह ओली बात हो गई अब यह जिदि आपने इतना सारा कर लिया तो एक और ट्रिक है कि अप अप्त्रिप्टोफाइन का примal करें त्रिप्टोफाइन एक नाम एक पदारतए एक कंपाॉंड है जो क्या करता है भाई तो यह सेराटोनीन को बनने में मदद करता है सेराटोनीन वो चीज है जो आपकी स्लीप क्वालिटी को कंट्रोल करता है अत्रिप्टोफान आपको कहां पे मिलेगा बहुत सारे फूड में मिल जाएगा जो आप रोज खाते है बात यह है कि वो कब खाना है और कितना खाना है तो आप उस पे आएं आप जदी केला पसंद है आपको तो बनाना में भरके ट्रिप्टोफान होते हैं मिल्क दूध आप पीते हैं सोने के पहले जदी आप एक कप दूध पीएं बढ़िया है केसर सैफरोन जदी आप जानते हैं केसर डालके दूद पीते थे पहले yes or no अभी भी पीते है तो केसर डला हुआ दूद जदि आपने पी लिया या normal दूद पी लिया खजूर जदि आप date खाते हैं खजूर खाते हैं बीन कोई भी बीन कोई भी टरीकी का सेम first bean हो या normal सेम हो सारे बीन, सारी के सारे सीड, जितने भी बीज हैं, जितने भी नट्स हैं, सारे नट्स और सीड्स, खासकर ये जो कोहड़ा का सीड होता है, जिसको पंपकिन सीड कहते हैं, सनफ्लावर सीड कहते हैं, जो हिल्दी सीड्स होते हैं, वो सारी के सारे आपको जो हैं, मदद करेंग या बार-बार नींद खुल गई और आपकी अब नींदी नहीं आ रही है एक बार वाश्रूम के लिए उठे अब नींदी नहीं आ रही जदी ऐसा है तो क्या करना पड़े आपको जो है यह ध्यान रखना पड़े यह पहला आपको दिया मैंने सिक्रेट आगे बढ़ूं यह पहला सिक्रेट मैंने आपको दिया स्लीप पे हम ध्यानी नहीं देते हैं स्लीप पे थोड़ा सा ध्यान दिये तो मैंने बोला हलका हलका बिलकुल आपको कोई रूटीन चेंज करने की जबरतनी यह नॉर्मल चीज है दो मिनट पांच मिनट दे लिजे तयार हो लीजे रूब का टेंपरेचर देख लीजे रूम को पूरा अंधेरा कर लिजे रूम को अंधेरा कर लीजे साउन्ड वहां कुछ नहीं होना चहिए और जदि किसी रीजन से लाइट पूरा बंद नहीं हो पाया तो आई मास्क आता है लगा लिजे एर प्लक आता है कान में वो बड डाल दीजिए तो आप जो है वो सांत हो पाएंगे सीक्रेट नमबर टू टाइमली ब्रेकफास्ट अर्ली डिनर ये एक सीक्रेट है और बड़ा छोटा सा सीक्रेट है ये खाईए वो मत खाईए कुछ भी नहीं खाओ पीओ मस्त रहो क्लिंज करो स्वस्त रहो कोई टेंशन मत लीजिए लेकिन खाने का टाइमिंग लीजिए टाइमली ब्रेकफास्ट अर्ली डिनर मैं क्विकली समझा देता हूँ टाइमली ब्रेकफास्ट का मतलब क्या टाइमली ब्रेकफास्ट का मतलब एक घंटे के अंदर जब आप सो के उठते हैं तो एक से डिर घंटा का ज़्यादा से ज़्यादा बिंडो 90 मिनट से ज़्यादा नहीं आप उठे हैं और लॉजिक इसके पीछे यह है कि जब आप उठते हैं तो आपका जो 6-8 घंटे का fasting रहता है करिकुलोंगे 10 घंटे का रह बूस्ट करता है और यह एजिंग का एंटी है जदि यह नहीं बूस्ट हो रहा है तो हर दिन आप थोड़ा सा एजिंग करने का कोसिस कर रहे हो और आपने आपको एजिंग की तरफ लेके जा रहे हैं तो फॉर्मूला यह फॉलो करते हैं 30-30 प्लैन 30-30 का मतलब क्या हुगा कि 30 grams of protein within 30 minutes of waiting जब आप उठे हैं उसके 30 minutes के अंदर 30 gram protein आपने ले लिया कुछ भी हो सकता है एक dry fruit आपने ले लिया आपने कुछ ले लिया तो यह बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं early dinner पहते हैं अभी early dinner क्या है दो घंटा पहले सोने के आपका dinner खतम हो जाना चाहिए early dinner helps to improve your sleep quality improves your digestion improves your boost your metabolism तो यह सारी सारी चीज़ें आपका blood pressure को control में रखता है blood pressure को reduce करता है और यही सारी चीज़ें है early dinner और एक चीज़ करता है circadian rhythm को sink करता है आपका sleep wake cycle को slink करता है और यह आपके aging को रोक के रखता है ठहरा के रखता है slow तो करी देता है और बहुत लोगों के लिए यह बहुत difficult है कि early dinner कैसे करें भई हम office से 9 बज़े आते हैं हम अभी तक lecture दे रहे हैं आप lecture सुन रहे हैं तो यह early dinner कैसे करें तो इसके लिए थोड़ा छोटा छोटा बदलाओ काम आता है आजकल बहुत सारी चीज़ें सुरू हो गई है मैं मुंबई में रहता हूं और मैं य इफिन खा के फिर वो निकल जाते हैं क्यों कि उसके बाद आदे गंटे वो travel में घर के रास्ते पे हैं तो यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि घर जाके खाना नहीं खाएंगे घर जाके बादचित करेंगे और सो जाएंगे तो यह जो बदलाव आ रहा है तीजी से लोग इसको adopt कर रहे हैं तो अपने सहूलियत से आप ये बदलाव ले सकते हैं येस give me yes in the chat box मैं quickly secret number 3 की तरफ बढ़ रहा हूँ secret number 3 ये है stay active stay active and exercise regularly ये कोई बड़ा secret नहीं है ये सब लोग जानते हैं exercise करेंगे तो inflammation कम होगा इसमें collagen cells बनेंगे और इसमें जो होगा और ये आपके aging को कम करेगा जो exercise करते हैं उनके साथ जो चीजें होती हैं वो ये है कि telomerors जो होते हैं वो आपके जो chromosome के जो ends हैं उनका जो cap होता है उसको बढ़ाते हैं तो cap जो है वो जदी आपने जदी exercise नहीं किया तो shorten होती चली जाती है और जदी exercise किया है तो cap बड़ी होती है तो cardio exercise जदी करते हैं आप तो वो क्या करता है इसको और ज़्यादा high intensity workout जदी करते हैं तो वो endurance training करते हैं तो वो क्या करता है तो ptolemers को वो better करता है than the resistance training तो इसलिए high impact को ज़्यादा prefer किया जाता है और आप इसको ये करते हैं तो ये हुआ आपके बढ़ने का लेकिन mitochondria जो आपकी चीज़ है जिसको powerhouse कहते हैं आपके पूरे के पूरे cell को generate करने का जो energy का powerhouse है आपका जिससे aging आपका decide होता है कि आप old हैं कि aging है उसका लेना देना सीधे सीधे आपके stay active से है और ये पूरा का पूरा चीज़ है अब बात करते हैं hydration की secret number 4 और hydration क्या चीज़ है hydration मतलब आप पानी पीते हैं कितना पानी पीते हैं कितना hydrate रहते हैं क्या आपको मालूम है कि there is a super link between hydration and aging process hydration जदी नहीं रहेगा तो aging बहुत ज़्यादा fast होगी ये इतना ज़्यादा strong link है और हम सोचते हैं कि पानी पीना एक नॉर्मल बात है पानी का मतलब कोई भी liquid की बात करें hydration ऐसा मानते हैं कि decreased body water content is the most common factor that increases serum sodium in your body and serum sodium जदी बढ़ा तो आपका जो hydrated होने वाली जो बात है जदी रखे हैं आप maintain तो वो इसको slow down कर देता है और वो slow down aging process को slow down कर रहा है तो आप युवा बने रहते हैं तो slipping water is that great good hydration can slow down your aging sure shot अब दिन भर पानी आप sip कर सकते हैं आपके सामने table पे पानी रख सकते हैं पानी भर के ढखके रख सकते हैं एक पानी का bottle रख सकते हैं आपको और एक राज की बात आज बताता हूं कि water keeps your body hydrated and maintains your skin elasticity ये जो skin की elasticity है ना सपलने से जो elasticity है उसको बढ़ाने का काम ये hydration करता है और हम पानी को ध्यान नहीं देते हैं इसलिए यदि आप sip करते रहेंगे पानी तो आपको scars नहीं होंगे wrinkles नहीं होंगे fine lines जो बन रहे हैं वो नहीं आएंगे देर से आएंगे age spots नहीं आएंगे और आप अपमे aging को ठहरा पाएंगे और पानी को पीने का reason ढूंडिए current ढूंडिए make it attractive पानी पीना attractive होना चाहिए मज़ा है पानी पीने में make it doable कि हम बार-बार पी सकते हैं ऐसा नहीं कि पानी रख दिया है दूसरे रूम में अब उठने कोई दिक्कत हो रही है पानी सामने होना चाहिए आपके हाथ में होना चाहिए doable होना चाहिए easy बनाईए इसको how to make it attractive कोई suggestion attractive कैसे बना सकते हैं तो attractive ऐसा बना सकते हैं कि एक simple सा trick लीजिए आप पानी का bottle लीजिए plastic का bottle छोड़िए आपके पास आजकल बहुत अच्छे-चे bottles अबिलेबल हैं बाजार में steel के bottle हैं copper के bottles हैं आप एक अच्छा sexy bottle लीजिए जो एकदम बढ़िया आपको पसंद आता हो ताकि आपको attract करे हो उसका तरीका डूंड़िए उसमें कुछ डालिए lemon water पीजिए ginger water पीजिए जीरा पानी पीजिए या फिर कोई drops आते हैं बहुत सारे wellness drops जैसे curcumin drop हो गया antioxidant drop हो गया तुलसी drop हो गया कोई भी डालें पानी का test भी बहतर हो जाएगा और sip करते रहें थोड़ा-थोड़ा sip करते रहें तो ये आपकी aging का एक बहुत नायाब formula हो सकता है दिन बढ़ पूरा गट-गट पीने की ज़रूरत नहीं है बोलेंगे भाई stress तो सबको हो रहा है stress कैसे manage कर सकते हैं आप कर सकते हैं उसके लिए भी बहुत simple trick बता रहा हूँ stress normal part है हमारे life का but too much stress जदी हुआ तो ये aging को speed up कर देता है सीधा speed up कर देता है गाड़ी अच्छानक accelerate हो जाती है तो stress impacts almost all the system of your body सारे system चाहे वो nervous system हो चाहे वो आपका endocrine system हो सारे के सारे hormone production की बात हो हर जगह पे ये जाके problem करता है और जो आपका stress hormone है जिसको cortisol कहते हैं उसको जो है ये बढ़ाना सुरू करता है collagen को affect करता है skin की elasticity को affect करता है और इसी लिए stress को manage करना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है कैसे manage करेंगे तो सबसे पहले तो stress को ignore करना सुरू करें stress वाली चीजों को वजन करें जैसे मान लिए कि कल सोने के पहले जदी आपने कल क्या करने वाले हैं simple लिखके रख दिया क्या सुना था उसको भूल गए तो क्या होगा कल का दिन जदी control में आपके है आप planned है plan बना के रख दिया तो आप देखेंगे कि आप कल के लिए तयार है अब sleep बढ़िया आएगी stress कम रहेगा बहुत stress होड़ा है paper लेके लिख दीजिए इस आदमी से बहुत stress आ रहा है जदी stress कोई चीज बहुत सारा plan कर दिया जल्दी जल्दी कर दिया stress होने लग गया माल लिजे कि आप गाड़ी पे निकले अभी flight पकड़नी है, train पकड़नी है रास्ते में traffic आ गया stress बढ़ता है कि नहीं आप तो छूट जाएगा flight छूट जाएगा तो अपने आप stress plan होने लग जाएगा ऐसा वो काम करिये ही मत जिसमें कि stress हो जाए हमेशा एक cushion रखिए हमेशा एक cushion रखिए आगे बढ़ते हैं secret number six manage your hormones और ये एक बड़ा subject है इस पर पूरी की पूरी book हो सकती है और ये subject को मैं quickly बता दूँ कि बहुत सारे hormones हैं जो हमारे emotions को control करते हैं हमारे bodily function को control करते हैं और वही hormones आपके aging को भी control करते हैं या तो बहुत जादा accelerate कर देते हैं accelerator दबा देते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें उन hormones की बात करनी पड़ेगे testosterone उसमें का सबसे मुख्या hormone हो गया क्योंकि वही wrinkle देता है muscle loss कराता है hair methining कराता है weight gain कराता है आपके सारे aging का काम कही न कहीं पर testosterone करता है और ये testosterone woman के मामले में भी काम करता है ये male hormone है लेकिन woman में भी testosterone जो है वो उनके fit रहने की ability को अपना weight बनाए रखने की ability को कम करके aging दिखाने लग जाता है उनके face पे melatonin एक चीज है जो आपके free radicals को तेजी से destroy करता है जो मैंने आपको भी free radicals थेरी बताई थी और ये इतना कर देता है कि melatonin अकेला 25% आपका life span कम कर सकता है आप 100 साल जीने वाले थे तो melatonin सिर्फ आपका 25 साल कम कर सकता है सीधा सीधा और ये कौन बनाता है melatonin आपका pineal gland बनाता है जो दिमाग के अंदर है जो light से control होता है साम को dim कर दिया धीरे धीरे light कम करने लग गए उसको बताने लग गए कि अब अंदेरा हो गया आप सो गए तो वो क्या करेगा वो उसका ध्यान रखेगा सरकाडिन रिदम का आप ध्यान रखेंगे तो उसका ध्यान रखेगा melatonin का endorphin नाम का एक पदार्थ है hormone है आपका वो hormone brain release करता है और कब release करता है जब आप exercise करते है जब आप workout करते है endorphin release होता है और जितना ज़्यादा endorphin release करेंगे आप उतना ज़्यादा आपकी aging slow होती जाएगी और आप जवान बने रहेंगे oxytocin एक चीज़ है मैं हरका तरीका बताते जा रहा हूँ endorphin कैसे मिलेगा मैंने melatonin कैसे मिलेगा आप उस्क्रीन देखना बंद करिए आप endorphin कैसे मिलेगा मैंने बता दिया exercise करें morning में करें oxytocin not only enhances your well-being बट oxytocin क्या करता है तो ये skin को radiant बनाता है glow करता है उस पर tightening करता है skin पर aging का mark कम करता है oxytocin love hormone है oxytocin को लाने के लिए क्या करें अब प्यार से बाते करें hug करें किस करें लोगों से मिलें जब मिलें प्यार से मिलें और मुस्कुराते रहें तो ये oxytocin ग्लीज होगी और भी कुछ important hormones है जैसे एक DHEA है जिसे literally fountain of youth hormone कहते है एक और है ACTH ACTH को body का stress hormone कहा जाता है वैसे ही estrogen नाम का एक चीज है जैसा हमने भी testosterone बोला वैसे ही estrogen है जो woman का hormone है और वो woman के aging के लिए सबसे ज़्यादा important factor बन जाता है तो इन hormones का जदी ख्याल रखा जाए और experts study की बात माने जदी और समझे तो physical aging जो human में होती है उसको slow down किया जा सकता है और बहुत हद तक reverse भी किया जा सकता है जदी हम इन hormones को manage कर पाएं तो और ये सारे hormones हमारे खान पान से हमारे lifestyle से हमारे habits से manage हो सकते हैं और किसी के लिए बहुत बड़ा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी छोटे छोटे steps लेंगे तो होगी अब secret number seven secret number seven में liver cleansing मैं liver की बात क्यों कर रहा हूँ क्योंकि liver आपका master organ है master cleansing है master detoxification आपकी पूरी body का 5000 से ज़्यादा chemicals आपकी body में बनते हैं जिसमें 500 vital functions अकेला liver निभाता है उसका ये blood sugar को regulate करता है ये vitamin बनाता है ये blood sugar आपके blood को maintain करता है उसके blood के अंदर के thickness को maintain करता है muscle को maintain करता है उसके tremoring को बचाता है और ये सारा कुछ liver बखू भी कर रहा होता है लेकिन जब liver ही ठीक से काम नहीं करे तो क्या होगा liver का काम क्या है toxin को बाहर निकालना flush out करना food को process करना nutrient को process करना vitamins को process करना body के metabolism को regulate करना और जदी liver ही काम नहीं करे ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये काम तो हैं liver के इतने सारे सारे के सारे काम आप देखिए toxic निकालना inflammation को कम करना nutrient absorb करना hormone को regulate करना सारा कुछ आपके aging से connected है लेकिन चक्कर क्या है तो चक्कर ये है कि ये जो master organ है हमारा तकरीबन 20 से 25% जो है liver का जदी functionality liver की देखी जाए तो average आदमी में 20 से 25% liver function कर रहा है liver की functionality कम होती चली जा रही है क्योंकि liver बिमार है sluggish है 38% भारतियों का जो liver है वो fatty liver है वो भी non-alcoholic fatty liver है liver ही sluggish है तो जो cleansing का organ है वो खुदी उसको cleansing की जरूरत है what about yours आपका कैसा liver है कैसे पता करेंगे तो आप पता भी करेंगे और liver को आप maintain भी कर सकते हैं मेरा समझाओ ये है कि आप हर तीन महीने में कम से कम एक बार liver cleansing करें जिसमें आपको कुछ नहीं करना है कहीं नहीं जाना है किसी डॉक्टर को नहीं मिलना है कोई दवाई नहीं खर लिनी है आप simple दो सामान कोई एक olive oil लिया कोई चीज लिया और आपने आज साम को शुरू किया कल सुबह में खतम कर लिया और घर में ही रहे कुछ भी नहीं किया और liver पूरी की पूरी cleanse हो गई तो ऐसा आप कर सकते हैं तो ये हुआ secret number 7 secret number 8 की बात करते हैं ये है dry बात dry बात का मतलब होता है मैं massage को connect कर रहा हूँ dry बात से ये एक बहतरीन trip है secret को आप जदी ले लें तो ये आपके लिए बड़े काम की चीज़े massage तो सब लोग नहीं करा सकते massage बहुत काम की चीज़े पहले तो क्या धूप में भी हम जाड़े का दिन है interesting लगेगा और बड़े आसानी से हर दिन आप कर सकते हैं सिर्फ 5 मिनट आपको देना है क्या चीज़ है ये dry बात तो ये massage का benefit देने वाली चीज़ है बात के पहले जब आप असनान करने को जाएं अपने सारे कपड़े आपने निकाल दिया असनान के लिए तयार है अब आप dry बात करें ये एक natural therapy हो गई aging के लिए बहुत important क्या करना है जैसे workout आपके muscle पे काम करता है वैसे dry बात आपके skin पे काम करता है तो dry बात में क्या करना है तो जैसे आप बात करते हैं वैसे ही पूरी body में आपको पूरा मलना है dry कोई पानी नहीं लगी है पूरी dry और तेजी से मलना है जैसे आपका भी हाथ को ऐसे करते है तो कैसे गरम हो जाता है बिल्कुल तो वैसे ही तेजी से करना है हाथ पे जैसा किया वैसे पूरी जगह पे गाल पे, पोरेट पे, इदर, पीट पे, इदर, उदर, ठाई पे, पैर में, पेट पे, छाती पे, सब जगह पे आपने कर लिया जदी, तो क्या होगा? दो चीजे होगी. पहला तो यह होगा कि यह ब्लड सर्कुलेशन को बहुत तेजी से बढ़िया कर देगा और ब्लड सर्क प्रडक्शन को एक्टिवेट करेगा, बूस्ट कर देगा कॉलाजन प्रडक्शन को और अंटाइमली, जो आपकी एजिंग है, उस पे सीधे-सीधे लगाम लगने लगेगी. इलास्टिसिटी जो स्किन का है, वो बहुत बढ़िया बढ़ेगा, सपलनेस पे, कॉलिटी पे फर्क पड़ेगा, और बहुत कम रिंकल की बात होगी, और रिंकल जदीव होने भी लगे हैं, तो वो बैक होने लगेंगे, कैसा है आइडिया पसंद आया? यह आइडिया आप बहुत बढ़िया से कर सकते हैं, साइंस बैक्ट आइडिया है, और इस लिए यह सिक्रिट नवर एट है, अब सिक्रिट नॉबर नाइन की बात करते हैं, सिक्रिट नाइन है, बेज्टेबल जूस का मत لब हुए कि कोई भी बेज्टेबल, जो आपको पसंद है, वो Kan लेके आएं एक एक दो दो पीस और आप किसी दिन कोई सब्जी किसी दिन कोई सब्जी 4-5-10 चीज़ें डाल दें मिक्सर में चला लें और उस मिक्सर के जूस को निकाल के जो गाड़ा सा स्मूधी बन गया उसको आप पिए बीट रूट हो सकता है टमाटर हो सकता है गाजर हो सकता है खीरा हो सकता है ककड़ी हो सकता है आप जो भी चाहें सिमला मिर्च हो सकता है कुछ भी डाल दें बीट रूट जो है पैक्ड है निउट्रियंट्स के साथ उसके अंदर पोटेशियम है जिंक है आईरन है Folic Acid है, Magnesium है, Magnes है, Vitamin C है, सब कुछ उसके अंदर है ये nutrient क्या करते हैं, तो आपके blood को purify करते हैं, skin को glow करते हैं गाजर आप खाली ले लें, तो गाजर के अंदर vitamin A प्रचूर मात्रा में है wrinkle pigmentation और uneven skin tone के लिए उसकी बहुत ज़्यादा जरूरत है टमाटर एक डाल दें उसमें, टमाटर का क्या फर्क है, टमाटर के अंदर एक खास तरीके की चीज होती है और वो आपके काम आएगा, टमाटर packed है, एक खास तरीके का antioxidant, उसका नाम है lycopene lycopene का सीधे-सीधे आपके aging से संबंद है, lycopene maintain रखिए, aging नहीं होगी, slow down हो जाएगी तो टमाटर के अंदर वो है, वो एक टुकड़ा डाल दिया आपने, cucumber जदि आपने कोई खीडा हो रहा डाल दिया, उसके अंदर दोचाट टुकड़ा जदि आपने bell डाल दिया, जिसको bell paper कहते हैं, सिमला मिर्च, तो सिमला मिर्च जो है, आपको photo aging वाली benefit देता है, pigmentation से आपको बचाता है, dull skin नहीं होने देगा, dark spot नहीं बनने देगा, तो juice और smoothie जो है, इसमें आप अपने पसंद के जो इच्छा हो डाल दें, आप इसके अं डाल दिया, एक test के हिसाब से आपने बनाया, दो दिन, तीन दिन आपको चौते दिन वो ऐसा पसंद आ जाएगा, ऐसा टेस्ट आ जाएगा, morning में, breakfast के पहले, बाद में आपने जदी ये juice लिया, mixed vegetable shake जैसी चीज़ आपने बनाई, smoothie, और ये हर दिन लेने की बात की, तो ये wonderful चीज़ आपके लिए हो जाएगा, wonderful चीज़ हो जाएगा, और आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे, और सिर्फ 30 दिन में, 60 दिन में आप इसका फर्क आपको दिखने लग जाएगा, आपके mirror में, और ये बड़ी छोटी सी चीज़ है, साइध ये पूरा बनाने में आप आपको पांच मिनिट लगेगा, साइध ज़िए आप एक बार बनाएं तो पूरे घर के लिए बन सकता है, ज़िए इसका system आपने kitchen में डाल दिया, कितने लोग इसको try करेंगे, please type yes in the chat box, कितने लोग को लगता है कि this is a wonderful thing that you can start, और आप कल Sunday है, कल से start करें, और जब आप इस को manage करने की बात की थी, सब पे extraordinary फरक आएगा and that will be a wonderful thing, we call it acidity cleanse, तो ये बहुत जबरदस तरीके से कर सकते हैं आप